हेलो स्टूडेंट, मैं अरविंद कुमार स्वागत करता हूं आपका BOSTER NURSING CAREER POINT की ऑनलाइन एंड ऑफलाइन क्लासेस में। आज हम आपके लिए कार्डियोलॉजी से बहुत ही इंपॉर्टेंट एमसीक्यू लेके आए हैं और ये एमसीक्यू आपके लिए जो सॉल्व किए जाएंगे वो KULDEEP SIR के द्वारा सॉल्व किए जाएंगे। जी हाँ, ये एमसीक्यू KULDEEP SIR जो नर्सिंग ऑफिसर एम्स दिल्ली में अभी कार्यरत हैं, उनके द्वारा आपका आज का ये सेशन कंटिन्यू किया जाएगा। लेट्स गो, स्टार्ट करते हैं आज का इंपॉर्टेंट एमसीक्यू KULDEEP SIR के द्वारा।
हाँ स्टूडेंट्स, मैं KULDEEP RAJPUT, nursing officer AIIMS Delhi. आज हम स्टार्ट करते हैं हमारे कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यू कार्डियोलॉजी के बारे में। तो अपन स्टार्ट करते हैं अपने क्वेश्चन नंबर एक से। अपना पहला क्वेश्चन है, apical pulse is felt on which intercostal space in pregnant women. तो क्वेश्चन ये कहना चाह रहा है आपसे कि एपिकल पल्स होती है, एपिकल पल्स होती है वो अपन कहाँ पे यानी कौन से इंटरकोस्टल स्पेस में फील करेंगे प्रेग्नेंट वुमेन में। तो उसमें चार ऑप्शन दिए हैं अपने पास। नंबर ऑप्शन ए में है right fourth intercostal space, right fifth intercostal space, left fourth intercostal space और लेफ्ट फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस। अब स्टूडेंट आपको ये पता होना चाहिए कि एपिकल पल्स होती है, एपिकल पल्स होती है जो कौन से वाल्व का साउंड होती है या कौन से वाल्व की पल्स होती है। तो आपको मैं ये जानकारी दे देता हूं यहाँ पे कि एपिकल पल्स हमेशा मिट्रल वाल्व की साउंड होती है या उसकी पल्स होती है। तो मिट्रल वाल्व की साउंड होती है उसी को अपन क्या बोलते हैं, एपिकल पल्स बोलते हैं। इसके बारे में, एपिकल पल्स के बारे में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बन जाता है। कभी भी एपिकल पल्स अपन चेक करते हैं तो कितने टाइम के लिए चेक करनी है? Apical pulse check always a full minute. हमेशा अपन को इनकेस इमरजेंसी हो या नॉन इमरजेंसी हो, जब अपन एपिकल पल्स चेक कर रहे हैं तो हमेशा एक मिनट अपन को पूरी फुल एपिकल पल्स चेक करनी होती है। अब देखिए मिट्रल वाल्व का साउंड कहाँ पे होता है, बच्चों में कहाँ होगा, प्रेग्नेंट में कहाँ होगा और एडल्ट में, जो नॉन प्रेग्नेंट नॉर्मल मेल की बात या नॉर्मल फीमेल की बात अपन करेंगे। तो मिट्रल वाल्व की बात करें तो मिट्रल वाल्व नॉर्मली एडल्ट में फिफ्थ लेफ्ट आईसीएस पर, यहाँ पे अपन मिट्रल वाल्व की साउंड सुनेंगे, मतलब एपाइकल पल्स की साउंड सुनेंगे। जैसे मैं आपको पहले बता चुका, एपाइकल का पल्स होती है, मिट्रल वाल्व की साउंड होती है। मिट्रल वाल्व का साउंड अपन एडल्ट में कहाँ सुनेंगे? फिफ्थ लेफ्ट आईसीएस में सुनेंगे। अगर बात करें अपन चिल्ड्रन की, बच्चे की और प्रेग्नेंट वुमेन की, तो इसके रेफरेंस में इसका आंसर चेंज हो जाता है। इसका आंसर चला जाता है कौन सा? Fourth left ICS intercostal space. अब देखिए इसमें फोर्थ लेफ्ट इंटरकोस्टल स्पेस क्यों आएगा आंसर। जो प्रेग्नेंट वुमेन होती है तो उनमें जब ग्रेविटी यूट्रस होता है उसकी वजह से डायफ्राम होता है, प्रेग्नेंट, प्रेग्नेंट वुमेन होती है, प्रेग्नेंट वुमेन होती है तो उसमें क्या होता है, जो ग्रेविड यूट्रस होता है, यूटेरस ग्रेविड होता है, मतलब यूट्रस की साइज बढ़ती है तो उसमें डायफ्राम होता है अपना डायफ्राम, डायफ्राम जिसको अपन क्या बोलते हैं, चीफ इंस्पिरेटरी मसल होती है, डोम शेप ऑर्गन होता है, क्या होता है, dome shape organ, chief inspiratory muscle, chief inspiratory muscle, main chief inspiratory muscle होती है डायफ्राम, ठीक है। और डायफ्राम अपन के थोरेसिक कैविटी और एब्डोमेन कैविटी को भी डिवाइड करता है। तो डायफ्राम के बारे में कुछ बातें हो गई। तो डायफ्राम क्या करता है, प्रेग्नेंट वुमेन में ऊपर की side, upper side, upper side forward हो जाता है या अपवर्ड मूवमेंट, अपवर्ड मूवमेंट कर जाता है। इसकी वजह से जो अपन को मिट्रल वाल्व की साउंड होगी वो कहां पर सुनाई देगी, fourth right, fourth left intercostal space पर। तो बच्चों इसका आंसर क्या चला जाएगा, फोर्थ लेफ्ट आईसीएस। अब आपको मैं कुछ इनके बारे में बता देता हूं हल्का फुल्का कि कौन कौन सा साउंड कहां कहां सुनाई देगा, ठीक है बच्चों। तो अपन को सारे साउंड, ये सारे साउंड याद करने के लिए एक यहाँ पे ट्रिक होता है, उसको अपन को याद रखना है, ठीक है। All pupil enjoy time मैगजीन। ठीक है, तो ये न्यूमोनिक में से जैसे अपन पहली न्यूमोनिक, न्यूमोनिक हो गई, तो ए का यहाँ से मतलब होता है अरोटिक, अरोटिक साउंड, जो कहाँ सुनाई देगी, सेकंड राइट इंटरकोस्टल स्पेस में। ठीक है बच्चों, ये क्लियर हुआ। इसके बाद में आते हैं अपन ई पी पर, तो पी का मतलब होता है पल्मोनिक साउंड, तो ये कहाँ सुनाई देगी, लेफ्ट सेकंड आईसीएस। आईसीएस की बात करें अपन तो आईसीएस का मतलब यहाँ पर होगा इंटरकोस्टल स्पेस। बात करें अपन ई की, तो ई पर इसको बोलते हैं अपन अर्ब्स पॉइंट, ये कहाँ होगा, लेफ्ट थर्ड आईसीएस पर। ठीक है, तो ये अर्ब्स पॉइंट होता है, ये एक ऐसा पॉइंट होता है जहाँ पर ए, ए और मतलब जो एस वन और एस टू दोनों साउंड सुनाई देती हैं। ठीक है, अपन चलते हैं अब टी पर। न्यूमोनिक में अपन कहाँ पहुँचे, टी पर। तो टी पर होता है ट्राइकस्पिड साउंड, तो ये कहाँ सुनाई देगी, लेफ्ट फोर्थ आईसीएस पर। अपन बात करें अब लास्ट में बचता है अपने पास में एम। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि एडल्ट में अपन सुनते हैं, या एडल्ट वुमेन हो, एडल्ट मैन हो, जो प्रेग्नेंट नहीं है वुमेन, ये चिल्ड्रन नहीं है, तो उसके अलावा एडल्ट मेल, एडल्ट फीमेल या नॉर्मल जो अपनी फीमेल होती हैं उनमें अपन कहाँ सुनेंगे, तो ये होगा मिट्रल साउंड, ये हो जाएगा अपन का लेफ्ट फिफ्थ आईसीएस पर। ठीक है, तो ये अपना कुछ साउंड्स होते हैं उनके बारे में थोड़ी डिटेल में हमने बता दिया है आपको। अब अपन चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अपना नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्प्ले का, डिस्प्ले पर शो होने वाला है। तो अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है, in intrauterine life, in intrauterine life right ventricle made from which structure. देखो जैसे अपन बात करते हैं बच्चों, यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हैं, तो ये क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है इंट्रायूटेराइन लाइफ, इंट्रायूटेराइन लाइफ इसका मीन्स जैसे कि बच्चा जब मदर के वूम में है, बच्चा कहाँ है, मदर के वूम में है, मतलब यूटेरस में है, बच्चा पैदा नहीं हुआ है, वो यूटेराइन लाइफ में है। तो जो उसमें हार्ट होता है उसका डेवलपमेंट कुछ स्टेजेज में हार्ट का डेवलपमेंट होता है, हार्ट का डेवलपमेंट होता है तो वो कुछ स्टेजेस में होता है। तो उसमें कुछ स्ट्रक्चर्स बनती हैं, उनसे हार्ट की कुछ स्ट्रक्चर्स का निर्माण होता है या उससे फॉर्मेशन होता है। तो इसमें पहला ऑप्शन दिया है साइनस वीनोसम, दूसरा ऑप्शन दिया है प्रिमिटिव एट्रियम, तीसरा है ट्रंकस आर्ट्रियोसम और चौथा है बल्बस कार्डिया। तो अब इनमें से ऐसी कौन सी स्ट्रक्चर है चारों में से जिससे अपना राइट वेंट्रिकल का फॉर्मेशन होगा? तो इसका ड्रॉबैक समझने के लिए अपन को एक कच्चा चित्र बनाना पड़ेगा। तो मैं ये ड्रॉ कर दे रहा हूं आपको और आप धीरे धीरे इससे समझने की कोशिश करें। मैं एक आपको चित्र ड्रॉ कर दे रहा हूं, उससे आपको सिर्फ समझने की कोशिश करनी है। ठीक है बच्चों, जैसे अपना इंट्रायूटेराइन लाइफ होती है तो वहां पर ये दो ऐसी स्ट्रक्चर बनती है, है ना। तो ऐसी स्ट्रक्चर बनती है, तो यहाँ पे एक स्ट्रक्चर ऐसी बनी हुई होती है, है ना। अब ये पांच स्ट्रक्चर होती है, इनसे अपने हार्ट की सारी जो स्ट्रक्चर है उनका निर्माण होता है। तो इनको बोलते हैं हम, ये दोनों हो जाते हैं अपने प्रिमिटिव, प्रिमिटिव एट्रियम। तो दोनों एट्रियम्स होते हैं, इनसे बनते हैं राइट एट्रियम और लेफ्ट एट्रियम। ये स्ट्रक्चर दोनों एट्रियम का निर्माण करती है, प्रिमिटिव एट्रियम राइट साइड से और लेफ्ट साइड से। एक यहाँ पर स्ट्रक्चर बनती है, इसका नाम होता है sinus venosum. Sinus venosum, sinus venosum कुछ स्ट्रक्चर का निर्माण करती है। उसमें होता है राइट एट्रियम का कुछ part, SA node, sinoatrial node, AV node और कोरोनरी, कोरोनरी साइनस। तो ये स्ट्रक्चर होती है। इंट्रायूटेराइन लाइफ की बात हम कर रहे हैं, जब बच्चा पेट में होता है, मतलब मदर के वूम में होता है, और यहाँ पर बेबी बॉर्न हुआ नहीं है, तो हार्ट का डेवलपमेंट इन स्टेजेस में होता है। तो दोनों एट्रियम, प्रिमिटिव एट्रियम से राइट एट्रियम का कुछ पार्ट और लेफ्ट एट्रियम पूरा बन जाता है। अपना साइनस विनोसम से चार स्ट्रक्चर बनती है, राइट एट्रियम का कुछ पार्ट बनता है, ऐसे नोड बनता है जिसको अपन बोलते हैं नेचुरल पेसमेकर। क्या बोलते हैं? Natural pacemaker.
एसए नोड एक कुछ स्पेशल टाइप की सेल से बना होता है, उनको बोलते हैं अपन पी सेल, ठीक है। एसए नोड का नाम दिया था अपने लेवाइन, लेवाइन थॉमस ने। तो एसए नोड के बारे में कुछ बातें होती हैं। नेचुरल पेसमेकर होता है, ये हार्ट बीट जनरेट करता है sixty to hundred beat per minute generate करता है इन नॉर्मल कंडीशन में। अब एक होता है अपना एवी नोड, ठीक है। एवी नोड का फॉर्मेशन भी किससे होता है? साइनस वेनोसस से। तो ये कौन सा है? Second natural pacemaker, second natural pacemaker. अगर एसए नोड की अपन बात करें, अगर कंडक्शन सिस्टम की बात करें तो कंडक्शन सिस्टम, कंडक्शन सिस्टम तो ये अपने मायोकार्डियम में प्रियरिटी आंसर पूछे अगर तो कहां पाया जाता है? मायोकार्डियम में, ठीक है। एसए नोड की लोकेशन होती है अपनी जहां पर सुपीरियर वेना कावा यहाँ पे खुलती है उसके ओपनिंग पर, ठीक है। तो यहाँ एसए नोड की लोकेशन होती है। एवी नोड बनता है अपना, तो एवी नोड पे, एवी नोड पाया जाता है अपना इंट्रा, ये देखो ये अपना हुआ राइट एट्रियम, जो अभी तो ये इंट्रायूटेराइन लाइफ की बात चल रही है, लेकिन नॉर्मल हार्ट में जैसे यहाँ पर यहाँ ड्रॉ कर लेते हैं, ये हुआ अपना राइट एट्रियम, ये अपना लेफ्ट एट्रियम, ये राइट वेंट्रिकल, ये लेफ्ट वेंट्रिकल, ठीक है। तो अपन का ये दोनों एट्रियम के बीच में एक सेप्टम बनता है, सेप्टम बनता है। सेप्टम मीन्स एक दीवार जो डिवाइड कर रही है राइट एट्रियम और लेफ्ट एट्रियम को। तो इंट्रा एट्रियल सेप्टम की पोस्टीरियर वॉल में, इंट्रा एट्रियम सेप्टम की पोस्टीरियर वॉल में क्या पाया जाता है अपना? एवी नोड पाया जाता है। एवी नोड यहाँ पाया जाता है। तो अगर बात करें एग्जैक्ट लोकेशन इसकी क्या होती है, तो उसको बोलते हैं अपन कोच ट्रायंगल, जहां पे अपना एवी नोड पाया जाता है। अब अगर बात करें कोच ट्रायंगल क्या होता है, तो इसका हम आगे क्वेश्चन में जिक्र करेंगे, ठीक है। तो तीसरी स्ट्रक्चर एवी नोड बन गई, इससे अब इससे अपने 40 से 60 बीट पर मिनट, बीट पर मिनट क्या होता है, रिदम जनरेट होती है। अब एक वर्ड यूज होता है इसके लिए, एवी नोड के लिए, जंक्शनल रिदम। कौन सा? जंक्शनल रिदम। ये क्या होता है? जब ऐसे नोड की तरह, ऐसे नोड की तरह एवी नोड वर्क करने लगता है तो उसको बोलते हैं अपन क्या? जंक्शनल रिदम। ये समझ में आया आपको? फिर होता है ना कोरोनरी साइनस। तो ये चारों स्ट्रक्चर साइनस वीनोसम से बन जाती हैं। अब मैं इनको आपको ड्रॉ आउट कर देता हूं क्योंकि हमारे पास में स्पेस की थोड़ी कमी है। आप जब इनको लिखोगे या क्वेश्चन सेशन से लिखना है तो आप नोटबुक और पेन साथ में लेके बैठे, समझने के बाद वीडियो को आगे पीछे करके आप लिख सकते हो। फिर एक स्ट्रक्चर बनती है यहाँ पे जाके ये स्ट्रक्चर, इसको बोलते हैं अपन बल्बस कार्डिया। ठीक है, अब बल्बस कार्डिया से क्या बनता है अपना राइट वेंट्रिकल, क्या बनता है राइट वेंट्रिकल। अब देखो अपना क्वेश्चन क्या पूछना चाह रहा है यहाँ पे, इंट्रायूटेराइन लाइफ में right ventricle made from which structure, तो अपना आंसर क्या जाएगा, बल्बस कार्डिया। ये तो अपना आंसर हो गया। प्रिमिटिव एट्रियम अपने पढ़ लिया, साइनस वीनोसम हमने पढ़ लिया, बच क्या गया हमारे पास में ट्रंकस आर्टेरियोसम। तो ये प्रिमिटिव दो चीज बच जाती है, प्रिमिटिव वेंट्रिकल, इससे बनता है अपना लेफ्ट वेंट्रिकल, ये भी बन गया। ये होता है अपना क्या स्ट्रक्चर, इसको बोलते हैं अपन ट्रंकस आर्टेरियोसम। इससे दो स्ट्रक्चर बनती है, एक तो ऑर्टा और एक पल्मोनरी आर्टरी। अब दोनों ही कौन सी टाइप की है, ग्रेट आर्टरी है बॉडी की। बॉडी की क्या है ये दोनों, ग्रेट आर्टरीज। ठीक है, अब इनमें एक कंडीशन होती है कि इंट्रायूटेराइन लाइफ के बाद में ये दोनों फ्यूज होकर अलग-अलग होती हैं। जैसे कि स्ट्रक्चर से अलग-अलग हो गई, अरोटा अपने कहाँ से जनरेट होगा, लेफ्ट वेंट्रिकल से, और इंट्रायूटेराइन लाइफ के बाद की बात करें, जन्म के बाद की बात, और ये अपने कहाँ से जनरेट अराइज होगी, पल्मोनरी आर्टरी राइट वेंट्रिकल से। अब इन केस कई कंडीशन ऐसी होती है जो पैथोलॉजिकल कंडीशन होती है जिसमें दोनों अलग-अलग नहीं हो पाती, दोनों ऐसे एक दूसरे से जुड़ी हुई रह जाती हैं। उस डिजीज को अपन क्या बोलते हैं, ट्रंकस आर्टेरियोसस। ठीक है, ये कौन सी डिजीज होती है, पीडियाट्रिक में पाई जाने वाली डिजीज होती है, पीडियाट्रिक में कंजेनाइटल, कंजेनाइटल हार्ट डिजीज, जो कौन से टाइप की होती है, साइनोसिस टाइप की होती है। साइनोटिक और एसाइनोटिक दो तरह की हार्ट डिजीज होती है। तो ये लेटर ऑन डिस्कस अपन क्वेश्चन के साथ में करते रहेंगे। अब हम बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। अब देखिए स्टूडेंट्स, अपना तीसरा क्वेश्चन है confirmatory diagnosis of rheumatic heart disease. Rheumatic heart disease क्या होती है और इसमें कौन सी कंफर्मेटरी डायग्नोसिस होती है? तो अपन बात करें, ये इसमें पूछ रहा है कि देखो नंबर एक ऑप्शन दे रखा है उसने एएसओ टाइटर, दूसरा दे रखा है सीबीसी, थ्रोट स्वैब कल्चर और बायोप्सी। आपको यहाँ पे आंसर चूज करना है, अपना यहाँ पे कौन सा आंसर होगा।
अब देखो दो तरह के टेस्ट होते हैं, एक तो कंफर्मेटरी टेस्ट, एक होते हैं अपने कौन से स्क्रीनिंग टेस्ट। कोई भी बीमारी के रेफरेंस में बात करें तो कंफर्मेटरी होता है, एक स्क्रीनिंग टेस्ट होता है। तो अब बात करते हैं अपन यहाँ पे रूमेटिक हार्ट डिजीज, इसके बारे में अपन लेटर ऑन डिस्कस कंप्लीट जैसे जैसे वीडियो आएंगी अपन की करते रहेंगे, लेकिन एक ओवरव्यू देख लेते हैं। तो रूमेटिक हार्ट डिजीज होती है आरएचडी, ये क्या है? Chronic progressive progressive inflammatory inflammatory condition. देखो ये क्या है, ऐसी बीमारी जो क्रोनिक होती है, लंबी होती है, प्रोग्रेसिव होती है, धीरे धीरे होती है और इन्फ्लामेटरी कंडीशन इसमें होती है। अपन बात करें रूमेटिक हार्ट डिजीज, तो रूमेटिक हार्ट डिजीज तो ये डिजीज किसकी है? हार्ट की। तो रूमेटिक हार्ट डिजीज में क्या होता है, जो कि रूमेटिक हार्ट डिजीज होती है इसमें बॉडी के सारे कनेक्टिव टिश्यू होते हैं, सारे कनेक्टिव टिश्यू होते हैं वो अफेक्टेड होते हैं। तो अपन इसको सेकंड वर्ड्स में ये भी बोल सकते हैं, rheumatic heart disease is the disease of connective tissue. तो कनेक्टिव टिश्यू अपने कहाँ कहाँ पाए जाते हैं? नर्वस सिस्टम में पाए जाएंगे, जॉइंट्स में पाए जाते हैं, है ना। ब्लड एक अपने का क्या है, कनेक्टिव टिश्यू का उदाहरण है, एग्जाम्पल है कनेक्टिव टिश्यू का ब्लड, जॉइंट। तो ये सारे इसमें अफेक्टेड, स्किन हो गया, तो ये सारे इसमें अफेक्टेड होंगे। अपने को इतना समझना है कि कनेक्टिव टिश्यू कहाँ कहाँ पाए जाते हैं। तो एवं बात करें तो मोस्ट अबंडेंट होते हैं पूरी बॉडी में, लगभग लगभग कनेक्टिव टिश्यू पाए जाते हैं, लेकिन मैक्सिमम ये सारे ऑर्गन्स अपने इस डिजीज में अफेक्टेड होंगे। तो रूमेटॉइड डिजीज की बात करें तो उसका पॉजिटिव एजेंट होता है, पॉजिटिव एजेंट वो होता है streptococcus group A beta haemolytic bacteria. ठीक है, अब बात करें स्ट्रेप्टोकोकस, तो कोकस मींस, कोकाई मींस गोल बैक्टीरिया, कोकाई मतलब क्या होता है? राउंड। तो स्ट्रेप्टोकोकस क्या होता है? राउंड, तो स्ट्रेप्टोकोकस राउंड होगा। ग्रुप ए, अब ग्रुप ए क्या होता है, जैसे कि जो बैक्टीरिया होता है ये बैक्टीरिया हुआ तो इसकी सरफेस पे एक एंटीजन पाया जाता है, वो कौन से प्रकार का होता है? सरफेस जो एंटीजन होगा स्ट्रेप्टोकोकस पायोजन या स्ट्रेप्टोकोकस के उस पर वो होता है ग्रुप ए टाइप का। कौन से टाइप का? ए टाइप का एंटीजन पाया जाता है। तो स्ट्रेप्टोकोकस आपको कंफर्म हुआ यहाँ से क्या होता है, ग्रुप ए कंफर्म हुआ। Beta haemolytic, beta haemolytic bacteria, beta haemolytic क्या होता है? अब देखिए स्ट्रेप्टोकोकस हुआ, स्ट्रेप्टोकोकस बैक्टीरिया जैसे अपनी बॉडी में एंट्री करेगा कोई भी तरीके से, तो बॉडी में क्या करेगा? इन्फेक्शन करेगा, ठीक है। बॉडी में एंट्री कर गया तो ये बैक्टीरिया मैक्सिमम कहाँ पाया जाएगा? अपनी थ्रोट में। कहाँ पे? थ्रोट में, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में, जीआई सिस्टम के कुछ पार्ट जैसे कि रेक्टम में ये बैक्टीरिया पाया जाता है। अब जब अपन इसकी जांच करेंगे तो क्या करेंगे? थ्रोट से अपन क्या लेंगे, ये मैं आपको मिटा देता हूं यहां तक का। ये अपन जांच करेंगे, जब इसका डायग्नोसिस बनाएंगे अपन, ये डायग्नोसिस करेंगे कंफर्मेटरी, तो क्या करेंगे अपन थ्रोट से स्वैब लेंगे, ठीक है। थ्रोट से अपना स्वैब लिया, अब इसको अपन कहाँ डालेंगे? एक ब्लड एगार होता है, ब्लड एगार होता है, ठीक है, ब्लड एगार होता है, तो थ्रोट का स्वैब लिया अपन ने। ब्लड एगार में क्या होता है? सीप, भेड़ का ब्लड का कंपोनेंट होगा, ठीक है। तो ये ब्लड का कंपोनेंट होता है, तो इस बैक्टीरिया को अपन यहाँ पे डाल देंगे, थ्रेड स्वैब लेके, थ्रेड स्वैब अपने यहाँ पे डाला, तो जैसे इस, इसमें थ्रेड स्वैब डाला तो जो बैक्टीरिया है अपना स्ट्रेप्टोकोकस, तो ये क्या रिलीज करेगा? एक्सोटॉक्सिन, एक्सोटॉक्सिन रिलीज करेगा। एक्सोटॉक्सिन रिलीज करेगा तो वो कैसा होगा? उसका नाम होगा स्ट्रेप्टोलाइसिन। अब ये स्ट्रेप्टोलाइसिन दो तरह का होता है, स्ट्रेप्टोलाइसिन ओ ऑक्सीजन स्टेबल, ठीक है, ऑक्सीजन ऑक्सीजन सेंसिटिव और ऑक्सीजन लेबाइल और स्टेबल। तो ये अपने कौन से टाइप का बैक्टीरिया, कौन से टाइप का वो निकालता है एंडोटॉक्सिन? स्ट्रेप्टोलाइसिन ओ टाइप का। तो स्ट्रेप्टोलाइसिन ओ टाइप का इसने क्या निकाला? स्ट्रेप्टोलाइसिन निकाला। तो स्ट्रेप्टोलाइसिन ओ टाइप का इसने क्या निकाल दिया? इसने एक्सोटॉक्सिन निकाल दिया। तो अपन अब देखो एक डायग्नोसिस बनती है एएसओ टाइटर, है ना। तो बॉडी में कैसे क्या करेंगे अपन? एंटी स्ट्रेप्टोलाइसिन, स्ट्रेप्टोलाइसिन टाइटर, जैसे अपन इसको कैसे चेक करते हैं? अब देखो बॉडी में अगर कोई भी टॉक्सिन बना है, कोई भी इसने टॉक्सिन निकाला है, तो स्ट्रेप्टोलाइसिन ओ है ये, तो स्ट्रेप्टोलाइसिन ओ हो गया, तो इसके प्रति क्या बन रही है? एंटीबॉडी बनेगी के नहीं बनेगी। अगर एएसओ टाइटर बन रहा है, मतलब एएसओ स्ट्रेप्टोलाइसिन ओ के प्रति एंटीबॉडी बन रही है, तो उसको क्या बोलेंगे अपन? एएसओ टाइटर। तो अगर एएसओ टाइटर बॉडी में पाया जा रहा है तो उसका मतलब अपन की बॉडी में क्या है? आरएचडी का बैक्टीरिया है। अब इसके लिए एक बहुत ही क्लिनिकल कंडीशन होनी चाहिए आरएचडी के लिए, वो होती है लास्ट चार से छह वीक, है ना, चार से छह वीक यूआरटीआई की हिस्ट्री होनी चाहिए, जो इसका एक क्या है, असेंशियल क्राइटेरिया होता है। ठीक है, तो अपन ने स्ट्रेप्टोलाइसिन ओ लिया, तो स्ट्रेप्टोलाइसिन ओ इसमें एंट्री करता है, स्ट्रेप्टोलाइसिन ओ इसमें एंट्री करेगा, तो जिसमें आरबीसी होगी, आरबीसी के क्या करता है, कंप्लीट ब्रेकडाउन कर देता है। जो आरबीसी होती है उनका क्या कर देगा, ये कंप्लीट ब्रेकडाउन कर देगा। तो अब समझ में आया स्ट्रेप्टोलाइ, देखो ग्रुप, ग्रुप ए तो बता दिया मैंने आपको, ग्रुप ए इसलिए होता है उसमें जो बैक्टीरिया होता है उसके सरफेस पे ए एंटीजन पाया जाता है, ए टाइप का। बीटा हीमोलाइटिक क्यों बोलते हैं कि जो हीमोलाइसिस करता है ये, हीमोलाइटिक का मतलब ये क्या करता है बैक्टीरिया, कंप्लीट हीमोलाइसिस करता है, इसलिए हीमोलाइटिक बोलते हैं। अब हीमोलाइटिक बीटा टाइप का होता है, इसमें हीमोलाइसिस कई प्रकार का होता है, बीटा है, अल्फा है, जी टाइप है। तो जिसको हीमोलाइसिस होता है वो कैसा होता है, बीटा टाइप का हीमोलाइसिस ये बैक्टीरिया करता है, इसलिए अपन बोलते हैं इसको group A beta haemolytic bacteria. ठीक है, तो इसलिए इसका राइट आंसर क्या जाएगा अपना, थ्रोट स्वैब लिया अपन ने, तो बैक्टीरिया की प्रेजेंस कहाँ पाई जाती है अपनी, थ्रोट स्वैब में। तो इसका राइट आंसर हो गया अपना throat, throat swab culture. ASO titre इसका कंफर्मेटरी डायग्नोसिस नहीं होता है, कई स्टूडेंट इसका आंसर गलत करके आ जाते हैं। बायोप्सी अपना सारे कैंसर्स में होता है कंफर्मेटरी डायग्नोसिस। सीबीसी कंप्लीट ब्लड काउंट जो कि प्रोग्नोसिस के बारे में जानते हैं अपन, इसमें ईएसआर वगैरह देखते हैं, वो अपना प्रोग्नोसिस हो गया, सीबीसी में अपन आरबीसी वगैरह देखेंगे, तो ये इसके बारे में जानकारी देगा, लेकिन इसके बारे में ये कंप्लीट जानकारी नहीं दे पाएगा कंफर्मेटरी है या नहीं है। ठीक है बच्चों, हम बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। अब देखो इसमें अपना क्वेश्चन है largest valve, largest valve of heart. ठीक है, तो बच्चे बात करते हैं, अपन का पहला ऑप्शन है ए मिट्रल वाल्व, दूसरा है पल्मोनिक वाल्व, तीसरा है एरोटिक वाल्व, चौथा है ट्राइकस्पिड वाल्व। तो वाल्व होते क्या हैं और पाए कहाँ जाते हैं, अपन इसको ये ड्रॉबैक से अपन समझते हैं। यहाँ पे ये हो गया अपना हार्ट, हार्ट के चार चैम्बर हो गए, ये हो गया राइट एट्रियम, ये हो गया अपना लेफ्ट एट्रियम, ये राइट वेंट्रिकल, ये लेफ्ट वेंट्रिकल। राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल दोनों के बीच में आपको पता ही है कि एक वाल्व पाया जाता है, इसको बोलते हैं ट्राइकस्पिड, ट्राइकस्पिड वाल्व। इसका ट्राइकस्पिड वाल्व क्यों बोलते हैं? जो इसमें जो कस्प होते हैं ये कितने होते हैं? तीन कस्प होते हैं। ठीक है, और दोनों लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में कौन सा वाल्व पाया जाता है? मिट्रल वाल्व या बाइकस्पिड वाल्व। ठीक है बच्चों, अब इसके बाद में यहाँ से राइट वेंट्रिकल से क्या निकलती है? पल्मोनरी आर्टरी निकलती है, जो यहाँ पर लंग्स में जाती है, यहाँ ब्लड को प्योरीफाई करती है। तो यहाँ पे एक बल्ब पाया जाता है, इसको बोलते हैं अपन पल्मोनिक बल्ब। कहाँ पे पाया जाता है? पल्मोनरी आर्टरी की, जहाँ से पल्मोनरी आर्टरी अराइज होती है उसको बोलते हैं अपन पल्मोनिक बल्ब। फिर यहाँ से अरोटा निकलता है, तो अरोटा के यहाँ पे पाया जाता है एक बल्ब, क्योंकि जहाँ से आर्टरी निकलेंगे, आर्टरीज निकलेंगी वहां पे बाल्ब होगा, क्योंकि बैक फ्लो को रोकेगा, बैक फ्लो को प्रिवेंट करने के लिए बाल्ब हर आर्टरीज में पाए जाते हैं, तो उसको बोलते हैं अपन एओर्टिक वाल्व। अब बात करें अपन यहाँ पे सबसे बड़ा वाल्व कौन सा होता है, तो अपन का यहाँ पे आंसर आता है, सबसे बड़े वाल्व की बात करें तो ये होता है सात से नौ सेंटीमीटर स्क्वायर, जो कि लार्जेस्ट होता है, तो अपना आंसर चला जाएगा ट्राइकस्पिड वाल्व। अगर बात करें सबसे छोटा वाल्व कौन सा होता है, तो वो होता है पल्मोनिक वाल्व, एक से दो सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है, बाकी आपके काम का इसमें आता नहीं, यही पूछेगा आपसे, क्वेश्चन पूछेगा सात से नौ सेंटीमीटर स्क्वायर सबसे बड़ा होता है, सबसे छोटा कौन सा होता है? पल्मोनिक वाल्व होता है।
मिट्रल वाल्व, मिट्रल वाल्व के बारे में दो चीजें अपन याद रखनी होती है। आर एच डी अभी पढ़ाया था, रूमेटिक हार्ट डिजीज सबसे कम ज्यादा अफेक्ट होने वाला कौन सा वाल्व होता है? Mitral valve. प्रेगनेंसी में सबसे ज्यादा अफेक्टेड कौन सा वाल्व होता है? मिट्रल वाल्व। दोनों चीज क्लियर है हुई। एओर्टिक वाल्व से अपना कुछ ज्यादा खास लेना देना यहाँ पे है नहीं है। पल्मोनिक वाल्व हो गया, ट्राइकस्पिड वाल्व। ट्राइकस्पिड वाल्व में एक बीमारी पाई जाती है, ट्राइकस्पिड अट्रेसिया। ट्राइकस्पिड अट्रेसिया ये क्या होता है? जो अट्रेसिया का मतलब होता है किसी भी, किसी भी नॉर्मल ओपनिंग का कंजेनाइटली एब्सेंट होना, मतलब जन्म से कंजेनाइटली नॉर्मल ओपनिंग का क्या होना, एब्सेंट होना, ठीक है। अब इसमें कंजेनाइटली ये नहीं हो पा रहा है, मतलब ये क्या है, ट्राइकस्पिड वाल्व यहाँ पे अट्रेसिया है, ट्राइकस्पिड यहाँ पे ओपनिंग नहीं है, तो राइट वेंट्रिकल से क्या आएगा ब्लड, यहाँ से अगर सुप्रावीना कावा और आईवीसी ब्लड लाएँगी राइट एट्रियम में, ब्लड यहाँ से यहाँ नहीं आ पाएगा, नहीं आ पाएगा। तो अब ब्लड को ऑक्सीजनेशन, जैसे कि अपन बात करते हैं कि प्योरीफाई करने के लिए ऑक्सीजनेटेड कैसे होगा, तो उसको अपन ट्रीट करने के लिए एक प्रोसीजर करते हैं, उसको बोलते हैं अपन फोंटेन, फोंटेन प्रोसीजर। अब बच्चों ध्यान दीजिए, इसमें देखो आप जनरल आइडिया लगा सकते हो, फोंटेन प्रोसीजर अपन करेंगे क्या, ब्लड यहाँ से देखो ब्लड यहाँ से यहाँ नहीं आ पा रहा है, तो फोंटेन प्रोसीजर में अपन करेंगे क्या, जैसे देखो ये क्या है, पल्मोनी, पल्मोनरी आर्टरी, ये क्या है सुपीरियर वेना कावा, ये इंफीरियर वेना कावा, ठीक है। तो दोनों का ब्लड अपन को क्या करना है, प्यूरिफाई करना है। तो आईवीसी इंफीरियर वेना कावा और एसवीसी सुपीरियर वेना कावा, दोनों को कहाँ लाइगेट कर देंगे अपन, पल्मोनरी आर्टरी में। अब ये क्या है, रा-, राइट एट्रियम में नहीं आके क्या है, राइट वेंट्रिकल में नहीं आएगा, क्योंकि ब्लड यहाँ से प्योरीफाई डायरेक्टली लंग में जाके हो जाएगा, तो ये बाईपास ट्राइकस्पिड वाल्व होना बाईपास यहाँ से हो जाएगा, इसको बोलते हैं अपन फोंटेन प्रोसीजर। अब देखो जैसे कि अपन बात करें ट्राइकस्पिड वाल्व की, तो ये अगर कोई प्रेग्नेंट वुमेन है, लिथियम ले रही है, क्या ले रही है, लिथियम ले रही है, तो उसमें ट्राइकस्पिड वाल्व होता है वो अफेक्टेड, उसकी लीफलेट्स होती हैं वो क्या हो जाती है, अफेक्टेड हो जाती हैं, उसको अपन बोलते हैं एपेस्टन, एपेस्टिन एनामली, ठीक है। इसलिए अपन प्रेगनेंसी में लिथियम कॉन्ट्रा इंडिकेटेड करते हैं। इसकी लीफलेट्स होती हैं, तो लीफलेट्स होती हैं जो वाल्व की, उनको अपन बोलते हैं, ऐसी लीफलेट्स पाई जाती हैं हर वाल्व में, उनको अपन बोलते हैं कोडा कॉर्डा टेंडिनाई, ठीक है। अब कॉर्डा टेंडिनाई जो वाल्व की जो ये होती है, कॉर्डा टेंडिनाई क्या होती है, इनकी लीफलेट्स होती हैं, इनको लीफलेट को कुछ मसल्स होती है जो कंट्रोल करती हैं, उन मसल्स को बोलते हैं पेपिलरी, पेपिलरी मसल्स। अगर पेपिलरी मसल्स में अनवांटेड कॉन्ट्रैक्शन हो रहे हैं तो इसी में कौन सी वेव बनेगी? You wave बन जाएगी। You wave ECG में कहाँ कहाँ बनती है? हाइपोकैलेमिया और हाइपर कैल्सीमिया, इनमें you wave अपने को देखने को मिलेगी। अच्छा, एक बात करते हैं क्यू वेव की। पैथोलॉजिकल क्यू वेव कहाँ बनता है? पोस्ट एमआई में, जिसको ऑलरेडी पहले से एमआई हो रखा है। अब बच्चों अपन देखो चारों बाल पढ़ चुके हैं, उसके सराउंडिंग का सब चीज पढ़ लिया, अपन बढ़ जाते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। तो बच्चों अपना सेशन यहीं पे खत्म करते हैं क्योंकि अपना क्वेश्चन लास्ट था। अब हम जल्दी से जल्दी कोई और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ में इस तरह ही एमसीक्यू के साथ में थ्योरी को क्लियर करते हुए आगे बढ़ेंगे और जल्दी ही अपनी मुलाकात होगी। गुड बाय बच्चों।